दोस्तो आज हम आपको बताएंगे दुनिया में मौजुद कई ऐसे ड्रोन्स के बारे में जिन ड्रोन्स की मदद से आप सबसे भेतरेनी स्काइशूट कर सकते हैं आपको बता दे इन में से कई ड्रोन्स तो ऐसे भी हैं जिनों का कारिक फाइटर प्लैन जितना बड़ा है और जिने कई देशों द्वारा अपने देश की शुरक्षा करने के लिए काम में लिया जाता है किसी भी आम ड्रोन से कुछ अलग दिखने वाला ये ड्रोन असल में दुनिया का सबसे पहला 4K ड्रोन है जिसे आप समेट कर एक छोटी से बैग में भी रख सकते हैं और इसकी सबसे खास बात इसमें मौजद पंके के प्रोटेक्शन को बताया जाता है जो इसके संतूलन बिगरने पर किसी को भी नुकसान नहीं पहुचाता है आपको बता दे ये ड्रोन 32 किलोमेटर पर ते घंटे की रफतार से 20 मिनिट तक लगातार वीडियो शूट कर सकता है वो भी 4K की सबसे बहतरीन कॉलिटी के साथ जादातर पहाडों पर ट्रेकिंग करने वाले लोग इस तरह के ड्रोन का इस्तमाल करते हैं दूस्तों आपको फोन से फोटो लेना पसंद है या फिर कैमरे से आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं किसी भी आम ड्रोन की तुनला में काफी बड़ा दिखने वाला ये ड्रोन असल में किसी भी देश की शुरक्षा और अपने दुश्मन देश में चल रही गती वीडियो का पता लगाने का सबसे बहतरीन तरीका है आपको बता दे अमेरिकन सरकार द्वारा इस ड्रोन को चलाया जाता है जिसकी 7,847 किलो फ्यूल कैपेसिटी इससे लगातार 34 गंटे हवा में उडाने के लिए शक्षम है और अगर बात करें इसकी कीमत के बारे में तो 15 अरोब रोबे की लागत वाला ये ड्रोन असल में अपनी 630 किलोमेटर परती गंटे के रफतार से 22,000 किलोमेटर से भी ज़्यादा दोरी से कंट्रोल किया जा सकता है आठ मॉटर वाला ये ड्रोन असल में वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए एक DSLR को हैंग करके आसमान में ले जा सकता है और इसमें लगी दो बैटरीस इसे काफी समय तक हावा में रहने की पावर देती है इस तरह के ड्रोन का इस्तमाल जदातर मुवीज बनाने के लिए किया जाता है तीन लाग रुपे की कीमत वाला ये ड्रोन असल में 18 किलो वजन उठाकर आसमान में उड़ता है और रही बाद इसके शांदाल लुक की तो ये ड्रोन आसमान में उड़ने के बाद एक फाइटर प्लेन की तरह दिखाई देता है दफोटो काइट एक रसी के सारे बंदा ये ड्रोन असल में उन लोगों के लिए एक भैतरीन उप्शन है जिन लोगों को अपने ड्रोन घूमने का डर इस हद तक सताता है कि वो कभी भी ड्रोन शोट नहीं लेते परन्तु इस ड्रोन की मदद से आप किसी जोखीम वाली जगे पे भी ड्रोन शोट ले सकते हैं क्योंकि अगर किसी कारण से इसके कंट्रोल खराब हो जाते हैं तो आप इसे अपने पास मौज़ो दरसी के मदद से इसे अपनी और खह सकते हैं इतना हलका दिखने वाला ये ड्रोन एक बार में फुल चार्ज होने के बाद 15 मिनिट तक लगाता हरावा में उड़ सकता है दोस्तो आपको क्या लगता है किस कंपनी के फोन में सेलफी सबसे अच्छी आती है आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं और हाँ दोस्तो अगर आपने अभी तक मेर चनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज सबस्क्राइब करना मत भूलना धन्यवाद